Hello everyone, welcome back to my channel dream glam. So friends, आज फिर से मैं आप लोगों के साथ एक वेट लॉस रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। जी हाँ, इससे पहले मैंने जो वेट लॉस रेमेडी शेयर किए थे तो सभी में मैंने नींबू का इस्तेमाल किया था और अदरक का इस्तेमाल भी किया था। जैसे कि आप लोगों को पता है, नींबू और अदरक जो होता है वेट लॉस में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। मतलब नींबू और अदरक जो है आपके जो फैट है या चर्बी है उसको अच्छे से काटने में मदद करता है, मेटाबॉलिक रेट को अच्छा करता है, आपके शरीर में ऊर्जा उत्पन्न करता है। ऊर्जा जब उत्पन्न होती है तो उससे क्या होता है, हमारे शरीर की चर्बी गलती है और जो है हमारा वजन कम होता है, साथ ही साथ हमारी जो है हमारा जो मोटापा है वो भी दूर होता है। लेकिन काफी मेरी जो सब्सक्राइबर्स हैं उन लोगों ने, काफी लोगों ने कहा है कि किसी को नींबू से प्रॉब्लम है, किसी को अदरक से प्रॉब्लम है। तो काफी लोगों ने मुझसे ऐसे कहा है कि आप कुछ एक रेमेडी ऐसा बताइए कि जिसमें नींबू या अदरक ना हो लेकिन वो बहुत असरदार हो। तो आज मैं आप लोगों के साथ ऐसा ही एक रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जो कि जिसमें कि नींबू भी नहीं है और अदरक भी नहीं है, लेकिन ये बहुत ही असरदार है और इसे आपको रात को सोने से पहले पीना होगा और सुबह खाली पेट पीना होगा। तो चलिए मैं बता देती हूँ कि ये कैसा है, किस तरह से बनाना है और ये किस तरह से काम करता है वेट लॉस में। फ्रेंड्स, मेरी एक सब्सक्राइबर हैं अजीत कुमार जायसवाल, मे बी अजीत कुमार जायसवाल शायद, उन लोग उन्होंने रिक्वेस्ट, काफी दिनों से उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि दालचीनी को हम किस तरह से वेट लॉस में इस्तेमाल कर सकते हैं, दी आप प्लीज इसके ऊपर एक वीडियो जरूर बनाइए। तो मैंने सोचा तो मैं इस तरह से तो नहीं बना सकती क्योंकि मुझे खुद उसे यूज करके देखना था और उसके बाद मैंने उस पर स्टडी की और खुद मैंने यूज किया। उसके बाद मतलब मुझे इतना लेट इसीलिए हो, हुआ कि कोई रिक्वेस्ट करता है तो मैं फौरन से तो वीडियो नहीं दे सकती इस तरह से, क्योंकि मैं अगर खुद उस पर कोई रिसर्च ना करूं, कोई स्टडी ना करूं या खुद पर अप्लाई ना करूं तो मैं ऐसे ही कोई वीडियो अपलोड नहीं कर सकती। इसलिए मैं खुद पहले देखती हूँ, ट्राई करती हूँ, स्टडी करती हूँ, रिसर्च करती हूँ और उसके बाद ही मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। इसलिए मुझे थोड़ा लेट होता है वीडियो अपलोड करने में, लेकिन आप लोगों के सारे रिक्वेस्ट मैं पढ़ती हूँ, देखती हूँ, कमेंट्स भी करती हूँ, कोशिश करती हूँ कि मैं जल्दी से वीडियो तैयार करके अपलोड करूँ, लेकिन ये सब करने में तो मुझे थोड़ा टाइम तो लग ही जाता है ना, इसीलिए मुझे लेट होता है। तो जिन लोगों ने भी, फिलहाल मुझे अजीत कुमार <laughs> जायसवाल का नाम ही याद आ रहा है, और भी काफी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं जिन लोगों ने, अभी नाम याद नहीं आ रहा है, लेकिन काफी सब्सक्राइबर्स हैं जिन लोगों ने दालचीनी के ऊपर मुझे बार बार कहा है कि प्लीज एक वीडियो शेयर कीजिए कि कैसे इस्तेमाल करके हम वेट लॉस कर सकते हैं दालचीनी को। जी हाँ, सिनेमन यानी दालचीनी को किस तरह से इस्तेमाल करके हम वेट लॉस कर सकते हैं। तो आज का जो वीडियो है, दालचीनी को किस तरह से वेट लॉस में आप इस्तेमाल करेंगे और कैसा असर होगा उसका, और किस तरह से पिएंगे, किस किस चीज के साथ आप पिएंगे और कब कब पिएंगे, ये सारी चीजें इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी आज।
तो फ्रेंड्स, आपको इस तरह से दालचीनी बाज़ार से ले लेना है। ये मैंने यहाँ पे शायद 200 ग्राम का लिया है और ये सिर्फ पचास रुपये का ही मुझे मिला है। वैसे दालचीनी का पाउडर में मिलता है, लेकिन अच्छा है कि आप इस तरह से बाज़ार से साबुत दालचीनी ख़रीद लें, सिर्फ पचास रुपये का मिल जाएगा आपको। और इस तरह से इसे मिक्सी में या सिलबट्टे में पीस कर इसका पाउडर बना लें तो ये क्या होगा, इसमें कोई मिलावट भी नहीं होगी और बिल्कुल प्योर दालचीनी का पाउडर आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से मैंने पाउडर बना लिया है और सिर्फ ऐसे ही आपको एक चौथाई चम्मच इस्तेमाल करना है। तो इस तरह आप डिनर करने के आधा घंटा या एक घंटे बाद या अपने सोने के, रात को सोने से आधा एक घंटे पहले आपको इस तरह से गर्म दूध ले लेना है और गर्म दूध में आपको एक चौथाई चम्मच जो है दालचीनी का पाउडर मिक्स कर लेना है। दालचीनी का पाउडर अगर बहुत ज़्यादा मिक्स मत कीजिए, क्योंकि ये जो होता है बहुत Weight loss में बहुत ज़्यादा मतलब मदद करता है, लेकिन अगर आपने ज़्यादा ले लिया तो आपको नुकसान कर सकता है। इसलिए इसे आप सिर्फ एक चौथाई चम्मच ही एक कप दूध में इस तरह से मिला लेंगे और इसके बाद ये दूध जब हल्का गुनगुना गर्म हो रहेगा तो तब आपको इस दूध को सिप करके पी लेना है, जैसे चाय पीते हैं। लेकिन काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जिन लोगों को दूध हजम नहीं होता या दूध जिन लोगों को जो है टॉलरेट नहीं कर पाते हैं, तो वो लोग क्या करेंगे, हल्का गुनगुना गर्म पानी लेंगे और उस गर्म पानी में इसी तरह से एक चौथाई चम्मच दालचीनी का पाउडर मिला लेंगे और इसे रात को सोते टाइम, सोने से आधा एक घंटा पहले आपको इसे पी लेना है। तो इस तरह से आप जो लोग दूध में डालकर नहीं पी सकते या दूध जिन लोगों को हजम नहीं होता या प्रॉब्लम होती है, वो लोग इस तरह से गर्म पानी में दालचीनी का पाउडर डालकर पी सकते हैं रात को, अपना वज़न घटाने के लिए और अपनी चर्बी को पिघलाने के लिए। ये जो दालचीनी का पाउडर है ये बहुत असरदार होता है। और हाँ, सुबह आप इसको क्या करेंगे, इसी तरह से गर्म पानी में दालचीनी मिलाकर आपको उसमें नींबू निचोड़ कर भी आप पी सकते हैं। लेकिन जिन लोगों को नींबू से एलर्जी है वो लोग नींबू को अवॉइड कर सकते हैं। तो ये देखिए, रात को सोने, रात को डिनर करने से, करने के आधे एक घंटे बाद इस तरह से मैं अभी कुछ दिनों से इसी तरह से दालचीनी का पाउडर ले ले रही हूँ दूध में मिक्स करके। तो इससे क्या हो रहा है कि मुझे कब्ज़ की प्रॉब्लम भी नहीं होती, पेट बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है, गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम भी नहीं होती है। साथ ही साथ ये आपको नींद अच्छी देती है और आपके जो है बैड ब्रीथ अगर किसी को होती है, यानी सांसों में सांस की बदबू हो या आपको गम की प्रॉब्लम हो, दांतों की प्रॉब्लम से भी छुटकारा मिलता है। साथ ही साथ कब्ज़ की प्रॉब्लम से, एसिडिटी की प्रॉब्लम से छुटकारा मिलता है। यानी दालचीनी का पाउडर अगर गर्म दूध में मिलाकर आप पियेंगे तो आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे Weight loss के साथ ही साथ। तो आप इसको ट्राई करके देखिए, आपको कई सारे फ़ायदे मिलेंगे और बहुत जल्दी और तेज़ी से आपका वज़न घटेगा। 10 दिन में आपको इसका फ़र्क देखने को मिलेगा। दालचीनी का पाउडर सुबह शाम अगर एक चौथाई चम्मच, एक चौथाई चम्मच यानी तीन ग्राम, तीन से चार ग्राम लेंगे तो।
तो फ्रेंड्स, आपने देख लिया कि आपको किस तरह से दालचीनी को लेना है। जी हाँ, दूध के साथ आपको रात को लेना है। और जो लोग दूध नहीं पी, काफी लोगों को होता है कि दूध से प्रॉब्लम होती है, किसी मतलब जो दूध में जो लैक्टिक होता है उससे काफी लोगों को एलर्जी होती है या काफी लोगों को गैस की प्रॉब्लम हो जाती है, इस तरह की कई प्रॉब्लम्स होती है। वैसे अगर दूध में आप दालचीनी डालकर पियेंगे तो आपको गैस की प्रॉब्लम भी नहीं होगी, कब्ज की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और इस तरह से कई प्रॉब्लम्स भी दूर हो जाती हैं अगर हल्के गुनगुने दूध के साथ आप दालचीनी का पाउडर डालकर पीते हैं तो। और जो लोग दूध नहीं पीना चाहते या दूध के साथ दालचीनी नहीं लेना चाहते हैं वो लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा गर्म पानी पी लेंगे और गर्म पानी में, हल्के गुनगुने गर्म पानी में दालचीनी को मिलाकर आप उसको पी लेंगे। लेकिन रात में नींबू का इस्तेमाल मत कीजिए, बिल्कुल मत कीजिए। रात में नींबू का इस्तेमाल करने से आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, इसके साथ ही साथ और भी कई तरह की प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। और हाँ, सुबह जैसे मैंने बताया, सुबह आपको क्या करना है, सुबह इसमें आप चाय पीते हैं तो आप दूध वाली चाय बनाइए, लेकिन उसमें चीनी मत डालिए, क्योंकि Weight loss जो भी आप लोग कर रहे हैं प्लीज चीनी को अवॉइड कीजिए, चीनी मत डालिए। कोशिश कीजिए हल थोड़ी सी हनी डालने की, या फिर जो स्वीटनर आती है नेचुरल स्वीटनर, स्टीविया वगैरह, वो सब डाल सकते हैं। और उस चाय में आपको क्या करना है, दालचीनी का पाउडर डालकर आपको पीना है। तो और अगर जो लोग चाय नहीं पीते हैं तो वो लोग फिर वही करेंगे, सुबह आप क्या कर सकते हैं, गर्म पानी के साथ दालचीनी मिलाकर पी सकते हैं, या फिर गर्म पानी में नींबू निचोड़ने के बाद उसमें दालचीनी डालकर भी पी सकते हैं। तो इस तरह से आपको एक बार सुबह खाली पेट पहले पी लेना है और फिर रात को सोते टाइम पीना है आपको। इन दोनों टाइम इस दालचीनी को इस तरह से अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपका बहुत जल्दी Weight loss होगा, क्योंकि दालचीनी जो होता है, सिनेमन दालचीनी बहुत जल्दी Weight loss करने में मदद करता है। और रिसर्च में भी ये पाया गया है कि बहुत ही इफेक्टिव है, ये हमारे मेटाबॉलिक रेट को बहुत हाई कर देता है। साथ ही साथ जिन लोगों को, जिन महिलाओं को या जिन लड़कियों को पीसीओडी या पीसीओएस की प्रॉब्लम होती है तो उन लोगों की ये प्रॉब्लम्स भी दूर होती है। साथ ही साथ जिन लोगों को थायराइड की प्रॉब्लम है वो लोग भी बिल्कुल बेझिझक दालचीनी को इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस तरह से मैंने दिखा दिया है, इन दो टाइप से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहे तो सुबह आप नींबू पानी वगैरह नहीं पीते हैं, गर्म गुनगुने पानी में नींबू या दालचीनी डालकर नहीं पीते हैं, आप चाय पीते हैं सुबह तो चाय में दालचीनी का पाउडर डालकर भी पी सकते हैं। इसके अलावा जो लैक्टिंग मदर्स हैं, जो फीडिंग मदर्स हैं, वो लोग छह महीने के बाद, यानी उनका बेबी अगर छह महीने का हो गया है तो उसके बाद वो लोग इसको पी सकते हैं इस तरह से रात को भी और सुबह। लेकिन और हाँ, जो, जो महिलाएँ या जो लड़कियाँ या जो महिलाएँ प्रेगनेंसी की तैयारी मतलब प्रिपरेशन में हैं या जो लोग प्रेग्नेंट प्रेगनेंसी के प्लान में जा रहे हैं, वो लोग भी बेझिझक दालचीनी को ले सकते हैं, क्योंकि जो दालचीनी जो होती है वुमेन्स की फर्टिलिटी को इम्प्रूव करने में बहुत मदद करती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दालचीनी जो है वुमेन्स की फर्टिलिटी को बढ़ाती है। जिन लोगों को कंसीव करने में या प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम हो रही है, वो लोग मतलब पीसीओडी या पीसीओ की वजह से प्रॉब्लम हो रही है या डिफरेंट टाइप के आपके यूट्रस में कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो वो लोग दालचीनी को इस तरह से पी सकते हैं। सुबह चाय में डाल के पीजिए, रात को दूध के साथ पी सकते हैं। लेकिन हाँ, जैसे ही आपका पीरियड का टाइम आ जाएगा, मतलब जो डेट आ जाती है, उस टाइम आप बंद कर दीजिए इसको। जो लोग प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं वो लोग बंद कर दीजिए। और उसके बाद अगर आपको पीरियड हो जाता है तो ठीक, मतलब फिर आप नेक्स्ट शुरू कर सकते हैं। तो और अगर नहीं होता है तो, तो अच्छी बात है, फिर आप मतलब आपके लिए अच्छी बात होगी ये। तो जो लोग इस तरह से प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं वो लोग भी बेझिझक इसको पी सकते हैं, दालचीनी को इस तरह से। और इसके अलावा जिन लोगों की पीरियड्स जो है इरेगुलर होता है, ठीक से पीरियड्स नहीं होता, इरेगुलर होता है, जिन लोगों को पेन होता है पीरियड के टाइम पे, और जिन लोगों के पीरियड ठीक से फ्लो नहीं होता पीरियड, या जिन लोगों को बहुत ज्यादा होता है, वो लोग भी इसको ले सकते हैं, उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है। लेकिन कुछ बातें मैं आप लोगों को शेयर कर दूं, जैसे कि प्रेग्नेंट वुमेन्स जो हैं वो बिल्कुल दालचीनी को ले नहीं लेंगी। किसी भी तरह की दालचीनी का कोई भी चीज या Weight loss का कोई भी ड्रिंक कोई भी प्रेग्नेंट वुमेन कभी नहीं लेगी, लेना ही नहीं चाहिए बिल्कुल भी। आपको अगर आपको आपके वेट का प्रॉब्लम है तो आप नॉर्मली आप शुगर खाना बंद कीजिए, फ्राइड फूड्स खाना बंद कीजिए, और साथ ही साथ कार्बोहाइड्रेट थोड़ा कम खाइए, थोड़ा वॉकिंग कीजिए, इससे ही हो जाता है। तो जो लैक्टिंग मदर्स हैं, छह महीने से पहले जिनका बेबी छह महीने का नहीं हुआ है, वो लोग नेचुरली Weight loss करने की कोशिश करेंगे। छह महीने बाद आप ये लोग आप ये सब कर सकते हैं। और प्रेग्नेंट वुमेन्स तो बिल्कुल भी इस चीज में बिल्कुल नहीं जाएंगी, उनके लिए बिल्कुल स्ट्रिक्टली मना है। जिन लोगों को टाइप टू की डायबिटीज है वो लोग भी इसको बिल्कुल नहीं लेंगे। और जैसे कि दालचीनी जो है आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल करती है। आपको जिन लोगों को हाई कोलेस्ट्रॉल है वो दालचीनी वाली ये चीज पी सकते हैं। जिन लोगों को हाई बीपी की प्रॉब्लम है वो लोग भी इस दालचीनी के पाउडर को इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जिन लोगों की बीपी बिल्कुल लो बीपी है वो लोग डॉक्टर कंसल्ट करके लेंगे। साथ ही साथ जिन लोगों का जो खून है, खून किसी किसी का बहुत पतला होता है, क्योंकि दालचीनी जो क्या करती है आपके खून को पतला करने में, जिन लोगों की बहुत खून बहुत वो होता है, घना होता है या मतलब गाढ़ा होता है, उन खून को पतला करने में भी मदद करता है दालचीनी। तो जिन लोगों को इस तरह की कुछ प्रॉब्लम्स हैं वो लोग डॉक्टर कंसल्ट करके ही इस तरह की रेमेडीज को अपनाएं। लेकिन जो लोग नॉर्मल है, बिल्कुल हर तरफ से नॉर्मल है, लेकिन हाँ थायराइड की प्रॉब्लम है, पीसीओडी पीसीओएस की प्रॉब्लम है, या आप कंसीव नहीं कर पा रही हैं, प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम आ रही है, तो वो लोग जरूर से जरूर ले सकते हैं। और नॉर्मल पीपल्स अपना Weight loss करने के लिए इजीली इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत हेल्पफुल लगा होगा।
और दालचीनी को इस तरह से इस्तेमाल करके देखिए, जो लोग अदरक और नींबू का जो रेमेडीज मैंने शेयर किए हैं वो इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं तो आप दालचीनी को इस तरह से इस्तेमाल करके देखिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। और हाँ दालचीनी जो है आपको सिर्फ़ तीन ग्राम, यानी एक छोटा चम्मच, जो छोटा वाला चम्मच होता है, उस छोटे चम्मच का है एक चम्मच आपको लेना है। यानी बड़ा चम्मच होता है, पाँच, साढ़े पाँच ग्राम का बड़ा वाला चम्मच होता है तो आपको छोटे चम्मच का आधा लेना मतलब तीन ग्राम आपको लेना है। एक छोटा चम्मच जो होता है, चाय वाली छोटी चम्मच, इससे ज़्यादा दालचीनी आपको एक दिन में एक बार बिल्कुल नहीं लेना है। तो आप तीन ग्राम को क्या करेंगे, हाफ़ हाफ़ कर लेंगे, यानी आप एक चौथाई चम्मच रात को दूध में डाल के पीजिए, एक चौथाई चम्मच आप सुबह गर्म पानी में डाल के पीजिए या नींबू में डाल के, नींबू और गर्म पानी डाल के पी सकते हैं या चाय में डाल के पी सकते हैं, यानी एक चौथाई चम्मच रात को लेना है, एक चम्मच आपको सुबह लेना है। और हाँ, आप ये मत सोचिए कि अकेला दालचीनी आपका वेट लॉस कर देगा, क्योंकि दालचीनी जो है आपको मदद करेगा, आपको हेल्प करेगा, आपका, आपके मेटाबॉलिक रेट को हाई करेगा, आपको जो बार बार भूख लगने लगती है या आपने जो भी खाया है या आपके शरीर में जो भी चर्बी है इसको पिघलाने में या फिर बार बार भूख लगने की आपकी जो आदत है इसको, इन चीजों को कम करता है। लेकिन आपको कुछ चीजें तो बिल्कुल जरूर से जरूर मानना पड़ेगा, जैसे कि फ्राइड तली भुनी चीजें मत खाइए बिल्कुल भी, ऑयल वाली चीजें, और शुगर मत खाइए, और जो है चावल और रोटी या कार्बोहाइड्रेट वाली चीजें, चावल रोटी इस तरह की चीजों को थोड़ा कम खाइए, सब्जी ज्यादा खाइए, प्रोटीन खाइए, आप दाल खाइए ज्यादा से ज्यादा। और रोटी अगर खाना चाहते हैं तो मल्टीग्रेन रोटी यानी रागी, ज्वार, बाजरा, जई, जौ जो भी होता है, इन सबको एक साथ मिक्स करके एक आटा बना लीजिए, उसकी रोटियाँ खाइए। और राइस कम खाइए, मतलब अगर आप इतना राइस खाते हैं तो आप थोड़ा कम कर लीजिए राइस को। तो इस तरह से इस, इन चीजों को भी मानना पड़ेगा। दालचीनी का इस्तेमाल करने के साथ साथ आपको इन चीजों को भी मानना पड़ेगा, तभी आपका जाके जल्दी से जल्दी वेट लॉस होगा। दालचीनी को बहुत ज्यादा मात्रा में, जितना मैंने बताया है, एक चौथाई चम्मच रात को, एक चौथाई चम्मच सुबह, इससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं आपको लेना है, फिर आपको हार्म करेगा, बहुत ज्यादा आपका मतलब नुकसान कर सकता है। इसलिए हमेशा जिस भी चीज को जिस तरह से मैं बोलती हूँ उस तरह से लीजिए, ज्यादा लेने की कोशिश ये मत सोचिए कि एक बड़ा चम्मच मैंने आज ही खा लिया तो आज रात ही रातों रात मेरा वेट लॉस होगा, ऐसा नहीं होता है। और इस दालचीनी को आपको एक महीने इस्तेमाल करना है, एक महीने आप बाद आपको देखना है कि आपका कितना इंप्रूवमेंट हुआ है। ये जो रेमेडीज है इसको एक महीने इस्तेमाल, जो भी रेमेडीज मैंने बताई है एक महीना इस्तेमाल कीजिए, फिर कम से कम एक हफ्ता या दस दिन आप गैप दे देंगे। कुछ आ, कुछ भी आपको इस तरह की रेमेडीज खाने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ खाने पीने का ध्यान आपको रखना पड़ेगा, लेकिन कोई रेमेडीज लेने की जरूरत नहीं है। और उसके 10-15 दिन बाद आप फिर से इस रेमेडीज को पी सकते हैं, पीना शुरू कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको इन्हें रेगुलरिटी में इस तरह से लाना होगा। सो फ्रेंड्स, होप कि ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा हो। हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज मेरे इस वीडियो को एक लाइक दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिससे आप लोगों के साथ इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस मैं शेयर कर सकूं। और फिर मैं मिलूंगी आप लोगों के साथ एक नए और अच्छे वेट लॉस वीडियोस के साथ। सो आज के लिए इतना ही। Thank you and bye bye.